नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, इस video में आपको हम बताएंगे कि अभी भारत की rapid metro ट्रेन चालू हुई है, यानी कि Namo Bharat Train इंडिया की fastest ट्रेन है, जो कि R R T S short में बोलते हैं। वो ट्रेन अब साहिबाबाद से लेकर के और दुहाई डिपो तक चल चुकी है। माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने अभी पिछले एक हफ़्ता पहले ही इसका उद्घाटन किया है। और ये दोस्तों, इसमें मुझे भी सफ़र करने का थोड़ा सौभाग्य मिला है, लेकिन उसमें जो सावधानियाँ बरतनी होती हैं उनको मैं विशेष हाईलाइट करूँगा। जैसा कि सबसे पहले आप Namo Bharat Train में आप सफ़र करेंगे, यानी कि rapid rail में, तो आप सबको पहले टिकट लेनी होती है। बहुत से लोग ऐप के माध्यम से अपना कर सकते हैं, लेकिन वहाँ पर इसके अलावा कार्ड भी मिलता है। कार्ड के अलावा यदि इनमें से कोई एक दो बार ही सफ़र करना है तो आप टिकट ले लीजिए काउंटर से। मैंने देखिए काउंटर से टिकट ली हुई है तीस रुपये की, गाज़ियाबाद से लेकर के साहिबाबाद तक। अब दोस्तों, इसमें ध्यान रखने वाली जो बात है वो ये है कि देखिए इसमें एक क्यू आर कोड आपको दिखाई देगा। N C R C T C के अंतर्गत ये rapid rail, इसका सफ़र आप ये टिकट लेंगे, इसमें सब कुछ लिखा रहता है कहाँ से कहाँ आप जा रहे हैं। सिंगल journey टिकट है, डबल लोग हैं या जितने भी लोग हैं, डेट पड़ी होती है। और इसमें लेफ़्ट हैंड में आप देखेंगे तो इसमें क्यू आर कोड होता है। ये दोस्तों बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, ये टिकट आपको अंत तक रखनी है। जैसा कि कई बार होता है कि ये क्यू आर कोड को बिल्कुल जैसे metro में आप एंट्रेंस करते हैं तो वहाँ पर आपको टिकट जो गोल सी मिलती है काउंटर से उसको दिखाना होता है या कार्ड को जो भी, उसी तरह से ये भी दोस्तों rapid rail की ये टिकट भी इसमें स्कैनर बना हुआ है। ये आपको क्यू आर कोड वहाँ पर स्कैनर में आपको शो करके आपका गेट खुल जाएगा। सेम metro की तरह प्रोसीजर है ये, केवल इसमें क्यू आर कोड को इसमें स्कैन कर दीजिएगा और आपका गेट खुल जाएगा, आप अंदर चले जाइएगा ट्रेन पकड़ने के लिए। अब उसके बाद क्या होता है दोस्तों, नॉर्मली कि ये कागज़ का टुकड़ा है तो इसको जेब में डाला, यूँ मोड़ा या ऐसे मोड़ दिया, बहुत से लोग केयर नहीं रखते हैं और इसको अपना जेब में या कहीं भी रख लिया, जबकि इसमें साफ लिखा रहता है कि इसको अंत तक सुरक्षित रखें।
तो दोस्तों, यदि आपने इस टिकट को मोड़ दिया और मोड़ करके अपनी जेब में कई बार फोल्ड कर रख लिया तो जो दोस्तों इसका क्यू आर कोड है, उसकी स्थिति बिगड़ सकती है। और यदि क्यू आर कोड की स्थिति बिगड़ गई तो आप जिस स्टेशन पर उतरेंगे, जहाँ से बाहर निकलेंगे, वहाँ आपको प्रॉब्लम हो सकती है। क्योंकि यदि क्यू आर कोड की स्थिति बिगड़ गई तो ये आपको आउट होने नहीं देगा, क्योंकि ये आपकी जो स्थिति बिगड़ गई है उसको वहाँ पर पकड़ेगा ही नहीं और इसमें आपको अधिकारियों के चक्कर लगाने पड़ेंगे, टिकट दिखानी पड़ेगी, तब जा कर के कहीं बामुसम्मत आप बाहर आ सकते हैं। काफ़ी प्रॉब्लम में भी फंस सकते हैं। इसलिए ध्यान रहे कि जो आप फिजिकल टिकट आप लें काउंटर से क्यू आर कोड वाली, उसको बहुत ही सुरक्षित, जब तक आप अंतिम स्टेशन से, गंतव्य वाले स्टेशन से आप बाहर ना निकल जाएँ, तब तक इसको आप पूरी तरह से सुरक्षित रखें। इसके क्यू आर कोड को किसी भी तरह से मुड़ने न दें, इस बात का विशेष ध्यान रखें, नहीं तो आप मुसीबत में फंस सकते हैं। दोस्तों, ये rapid rail का सफ़र बहुत ही अच्छा सफ़र होता है। मैंने एक बार सफ़र किया है, बिल्कुल एरोप्लेन की फीलिंग होती है। अब दूसरी बात जो ध्यान देने वाली बात ये है कि जैसे जो लोग metro में सफ़र करते हैं वो तो समझते होंगे कि आप जो ही metro आकर के स्टे प्लेटफार्म पर खड़ी होगी, उसका गेट ऑटोमेटिक खुल जाता है और उसमें चढ़ जाते हैं, ऑटोमेटिक बंद हो जाता है। इस rapid rail में थोड़ा सा बदलाव किया गया है दोस्तों, वरना आप ट्रेन में चढ़ नहीं पाएंगे। तो दोस्तों, जहाँ पर इसकी पटरियाँ हैं, प्लेटफार्म है, तो प्लेटफार्म पर बाउंड्री टाइप बना रखी गई है, करीब लगभग छः फीट और पाँच फीट के बीच में हाइट होगी। उसमें सारी जैसे कोई टीन सेट टाइप के नहीं होते हैं, जैसे पुलिस वालों के रोड में बीच में ट्रैक लगा देते हैं, इस तरह से पूरा वहाँ इसको कवर कर रखा है ताकि कोई पटरियों पर भी न जा सके, साथ ही ट्रेन आए तो उससे थोड़ी डिस्टेंस बनी रहे। तो इसमें मुख्य ध्यान देने वाली बात यह है कि metro से जो इसमें difference है वो ये है कि इसमें आपको सबसे पहले जो उसकी बाउंड्री बना रखी है, उसमें जगह जगह खिड़कियों के हिसाब से उसमें गेट लगा रखे हैं, जिसमें अंदर आ जाने के लिए, तो वो गेट आपको ऑटोमेटिक इसके नहीं खुलेंगे। जो ही rapid rail प्लेटफार्म पर आएगी तो उसके बाद आपको एक उंगली से जो वो बाउंड्री में गेट लगे हुए हैं जगह जगह प्लेटफार्म पर, उसमें आपको उंगली से टच करना पड़ेगा।
सा उसमें चिन्ह आपको दिखाई देगा, उसमें आप टच करेंगे तभी वो गेट खुलेगा। इसी तरह से सेम प्रोसीजर जब आप ट्रेन के पास में डिब्बे के पास पहुँचेंगे तो उसमें जो गेट लगा होता है वो भी लॉक रहेगा metro की तरह, लेकिन metro की तरह ऑटोमेटिक नहीं खुलेगा, क्योंकि यदि कोई सवारी होगी तभी खुलेगी, लेकिन उसके लिए सवारी को उंगली दिखा करके, उंगली से टच करके उस गेट में तभी वो खुलेगा। जैसे बाहर की बाउंड्री पर गेट में उंगली से आप उसको टच करके अंदर जाएँगे, सेम प्रोसीजर आपको rapid rail के डिब्बे में जो गेट होता है उसमें भी आपको खोलना पड़ेगा टच करके कि बाहर कोई सवारी है, वरना वो गेट नहीं खुलेगा और ट्रेन आगे बढ़ जाएगी। तो इस बात का विशेष ध्यान रखें कि आप ये ना समझें कि ट्रेन आएगी तो उसका जो गेट है वो ऑटोमेटिक खुल जाएगा। आपको उसमें यदि चढ़ना है, यदि कोई दूसरी सवारी नहीं है तो आपको उसमें अपनी फिंगर प्रिंट उसमें आपको टच करना पड़ेगा, तभी वो गेट खुलेगा। तो ये विशेष ध्यान देने वाली बात है कि उसमें ये ना आप इंतज़ार करें कि गेट ऑटोमेटिक खुल जाएगा। ये Namo Bharat Train में ये एक अलग से व्यवस्था की गई है कि आप मेन जो प्लेटफार्म पर एंट्रेंस का है आप उस पर उंगली टच करके गेट खोल के अंदर जाइए। साथ ही ट्रेन में भी जो डिब्बा है उसमें भी आपको उंगली टच करके ही अंदर जाना पड़ेगा। इसी तरह से अंदर से बाहर निकलने के लिए भी। तो इस बात का ध्यान रखें तो आपकी journey बहुत ही अच्छी रहेगी। पहला आप टिकट को जो फिजिकल है उसको सुरक्षित रखें आखिरी तक, और दूसरा कि Namo Bharat Train की जो खिड़की है वो ऑटोमेटिक नहीं खुलेगी, आपको उसमें उंगली से उसमें टच करना पड़ेगा तब खुलेगा। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आप समझ गए होंगे और जब कभी सफ़र करेंगे आप rapid rail में तो इन बातों का आप ध्यान रखेंगे और अपना जो यात्रा है उसको मंगलमयी सुखदाई बनाएंगे। तो दोस्तों आप सभी को rapid rail की happy journey, happy Namo Bharat Train का सफ़र। दोस्तों बताइएगा ये आपको कैसा लगा, ये जानकारी कहाँ तक ठीक है और क्या इसमें सही गलत आगे होना चाहिए। दोस्तों video को भी लाइक कर दें, शेयर भी कर दें, हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। धन्यवाद।